ये इस्टुडेंट वेल्कम तू यू माई यूटूब चैनल बिद जोग्राफी 12 तास तो डियर इस्टुडेंट वीडियो को देखने से पहले किरपया आप यूटूब वीडियो को सस्क्राइब करें, सेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सीधे वीडियो आपके यूटूब पर अप्लोड हो सके और वहां से आप जोग्राफी की क्लास ले सकें तो डियर इस्टुडेंट आज हम आगे बढ़ते हैं ऑनलाइन क्लास की और और उस कल वाले जो टॉपिक है उस टॉपिक को आगे बढ़ाते हूँ तो इसमें तीसरा काल चल रहा था आधनिक काल किस तरीके से विकास हुआ और उस विकास को आगे बढ़ाते हूँ देखिए किताब की और चलते हैं देखिए डियर इस्टुटेंट फ्रेडरिक रेडजेल यहां से सुरुवात करेंगे यहां तक तो हमने पढ़ दिया था कि फ्रेडरिक रेडजेल जिन्हें आधनिक मानव भूगल का संस्तापक कहा जाता है यहांनि मानव भूगल का जो जनक है उनको फ्रेडरिक रेडजेल है इसे कुश्चन संबन देता आता है कि आधनिक मानव भूगल के जनक कोन है उन्होंने बताया कि मानव समाजों वा प्रत्वी के दरातल के पारस पर एक संबनों के संसलेशनात्मक अध्यन पर जोड़ दि किया गया तो कहने का मतलब यह तीन बिचारदाराय निगल के आई सबसे पहले नियतिवादी नियतिवादी को हम प्रकर्तिवादी बोलते हैं और यह प्रकर्तिवाद का मतलब होता है इसमें प्रकर्ति को स्रेष्ट माना जाता है इस बिचारदारा में और यह कहा जाता है क प्रकर्ती मानव को अपने एकॉर्डिंग डाल सकती है मानव चाहे कितना भी वो विकास कर ले लेकिन प्रकर्ती के अनुसार उसको रहना पड़ता है इसके बाद में दूसरी विचारदारा ही संभवादी संभवादी विचारदारा में ये का गया है कि प्रकरती मानव को संभावनाय प्रदान करती है और मानव उन संभावनाओं का उप्योग करता है और उप्योग करते हुए अपने विकास किरापर आगे बढ़ता है इसके बाद में तीसरी विचारदार आई नवनियती बादी और नव नियती बादी विचारदारा के अनुसार ये का जाता है कि ये जो दोनों विचारदारा हैं उन दोनों के बीच का माध्यम है अर्थात ना तो मानव प्रकरती को गुलाम बना सकता है और ना प्रकरती मानव को गुलाम बना सकती है केने का मतलब मानव की ठेक्नोलोजी से प्रकरती को अपने एकोर्टिंग डाल लिया है इसे नई विचारदारा के नाम से जाना जाता है तो नियतीबाद में क्या होता है प्रकरती और संभवाध में होता है मानव दौनों को तो नियती बाद में प्रकर्टी और सम्भाबाद में मानव को अधिक प्रवाई भी माना जाता है 21 सदी के आरंब में अब नियती बाद के अनुसार दोना के पारस पर एक संबन्दों में समंज़से पर जोड़ दिया गया या विचारदारा रुकोवा जाओ के नाम से भी जानी जाती है इस विचारदारा को रुकोवा जाओ के नाम से जाना जाता है इस नव नियती बाद विचारदारा के प्रवर्तक थे गिर्फिट टेलर योगी ऑस्टेलिया भूगल वेता थे गिर्फिट टेलर 1930 के दसक में मानव भूगल का विवाजन हो गया और विवाजन क्या मतलब हो गया मानव भूगल के कई उपचित्र हो गये जिनमें सबसे पहले सांस्कृतिक भूगल और आर्थिक भूगल सांस्कृति भूगल में मानव की सांस्कृति रेंसेन, निवास, अधिवास, अधियन किया जाता है, इसके बाद मार्थिक भूगल में मानव के जितने भी आर्थिक पहलू है, जिन से मानव को धनप्राप्त होता है, उनका अधियन किया जाता है, विसेसी करण की बढ़ती प् कारण मानद बुगोल की अन्यक उपसाखाएं सामने आई जैसे राजनेतिक बुगोल जिसमें बेविन प्रकार के चेत्रों की सीमा का द्यान की जाता है चिकिस्टा भूगल, चिकिस्टा भूगल में प्रत्वी पर चिकिस्टा किस तरीके से विक्सित हुआ, चिकिस्टा पदेती विक्सित हुआ, उसका अध्यन किया जाता है दौनों विश्व उद्धों के मद्दे की अबदी में दोनों विश्वजद्य जो हुए थे हमारे उन दोनों विश्वजद्यों की बीच की अबदी में छेत्रिय विवेदन के अध्यनों पर विश्वज जोर दिया गया जो छेत्रिय आदार पर विविण प्रकार की बिनता है पाई जाती थी उन पर जोर दिया गया दित्य विश्विद्य के बाद दो दस कौमें यानि 20 वर्सों में मानव भूगल की विश्वस्व में इस्तानिक संगठन उपागम का मतलु होता है शेत्री आदारों पर संगठन बनाए गए उनके द्वारा विविन मानुविय क्रियाओं के प्रती रूपों की पहचान करना रहा था है विश्वस वर्सों में इस्तानिय सेत्नों की मानविय करियाओं के प्रती रूपों की पैचान करना रहा था मातरात्मक करांती से उत्पन असंतुष्टी मातरात्मक करांती का मतलग होता है कि जोगराफी में संख्यात्मक मानों की बड़ोतरी होना जैसे कि बहुत सारे सांखी की मान आधिक अध्यन भूबल में किया जाता है तो इनका प्रचलन शुरू हो गया था जिसे मातरात्म क्रांती के नाम से जाना जाता है। पुर्थी करने के लिए प्रांथी करते हैं। आचरन परग विचारदारा के अनुसार मनुष्य आर्थी कर्यां करते समय हमेसा आर्थी कलाब पर ही विचार नहीं करता। पर आधारित होते हैं बिचारों में बदलाव आंसिक रूप से विसलेशन के मापदंडों में परिवर्दन के करण आते हैं 21 सदी में माना भूगल में सामाने निकाह सिध्धान्त तथा मानविये दसाओं की ब्याक्या करने वाले वैस्विक सिध्धान्तों की उपएदायता पर प्रिशन उठने लगे जो 21 सदी से पहले जिन सिध्धान्तों को माना मानते थे भूगल मानते थे उन पर प्रिशन उठने लगे अब अपने आप में प्रतियक इस्थानिय संदर्व की समझ की मैत्व पर जोड़ दिया जा रहा है बरतमान में इस्थानिय शेत्र की जित इसके बाद में देखिए हम अभ्यास पुर्शनों की तरफ चलते हैं सबसे पहला कुश्चन है आदिनिक माना बोगल के जन्मदाता कौन थे इसका सही आंसर है फ्रेडरिक रेड़ जैल दूसरा कुश्चन है माना बोगल चंचल मानावर आइस्ताइ प्रत्वी के परिवर्ट संबंदों का अध्यान है परिवस्चा किसने थी एलन सेंपल ने ठाइट आंसर एलन सेंपल जो की प्रेडरिक रेड़ जैल की सिश्चन थी तीसरा कुश्चन है नव नियतिवाद की परवर्टक कौन है तो इसका रही राइट आंसर है गिर्फिट टेलर जो अभी पढ़ा न में वैधा नहीं है तो बावबलास डेृदा यह फ्रांसी कोई अधी और जो रेटर है इसका पूरा नाम है तो इसमें बारत चीन मेसर यूनान रोम अधिया थे माना भूगल के पांच उप चित्रों की नाम बताइए तो यह नवे कुश्चन से लेकर के सभी कुश्चन जो हैं वह आपके नोट्सों में मिल जाएंगे जो कि मैंने नोट्सों में पोटो में आपको बेज़ दूंगा औ और इसके बाद में यह हमारा पार्ट पहला कंपलीट होता है तो बच्चों अगर इस पार्ट में कोई प्रॉब्लम हो या कोई समझने में दिक्कत आ रही हो तो मेरे परसनल नंबर पर वार्टसप में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और अंत्मे में यह कहूंगा जिन और वेल आइकन को प्रेंस करें ताकि आपके यूटूब चैनल पर सीदे मेरी वीडियो पहुंच जाए और वहां से आप इसका लाव ले सकें बहुत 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 धन्यवाद